नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है WellSoon Pharmacy में, जहां पर हम सर्व करते हैं हैप्पीनेस। दोस्तों, जैसे सर्दियां स्टार्ट हो गई हैं तो कुछ मरीजों में थोड़ी दिक्कत होती है, तो आज उनके लिए हम एक प्रोडक्ट लेके आए हैं। आपके घरों में कॉमन यूज़ होता होगा, डॉक्टर इसको लिखते होंगे। तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पे Asthalin की। अगर मैं इसके ब्रांड नेम की बात करूँ तो, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर मैं इसकी कंपनी की बात करूँ तो वो Cipla बनाती है इसको, ठीक है। ये रेस्प्यूल्स फॉर्म में है, यहाँ भी आप ये देख सकते हैं, कुछ इस तरीके की इसकी पैकिंग आती है। इसके बारे में पूरी डिटेल से बात करेंगे आज हम। डॉक्टर नहीं है आपको लिखते होंगे। तो ये खाली इन्हेलेशन के लिए होता है, ये आपको पीना नहीं होता, ये सिरप नहीं है, ठीक है। तो ये ढाई एम एल की पैकिंग में आता है और एक पैकेट में पाँच होते हैं ये, ठीक है। तो उनमें से मैंने एक निकाल लिया है आपके लिए यहाँ पर। अगर मैं इसके एम आर पी की बात करूँ तो ये बत्तीस रुपये का पूरा पाँच पैकेट का सेट आता है, ठीक है। इसमें पाँच होते हैं और ये आपको रिटेल में फार्मेसी पे जो है तकरीबन छः रुपये के आसपास जो है मिल जाता है। अगर मैं इसके बात करूँ कैटेगरी की ड्रग की, तो ये एक शेड्यूल एच कैटेगरी का ड्रग है, आप यहाँ पे देख सकते हैं रेड स्ट्रिप इसके ऊपर। अगर इसके बात करें कंपोजिशन की, तो इसमें साल्बुटामोल होता है, इंडियन फार्माकोपिया के तहत इसमें बनाया जाता है। तो ये 2.5 एम जी इसमें होता है 2.5 एम एल के अंदर। तो हर एक ढाई एम एल के अंदर आपको 2.5 एम जी साल्बुटामोल देखने के लिए मिल जाता है। अब बात करते हैं ये क्या काम करता है, ये क्या चीज़ होती है इसके अंदर साल्बुटामोल। देखिए, ये एक ब्रोंकोडायलेटर होता है। ब्रोंकाई हमारे जो है सांस की नलियाँ कह लीजिए आप होती हैं, वो क्या होती हैं, नैरो हो जाती हैं, यानी कि संकरी हो जाती हैं, तो हमारे को सांस लेने में दिक्कत होती है। ये बेसिकली उनको दिया जाता है जो अस्थमा के पेशेंट होते हैं या सी ओ पी डी के पेशेंट होते हैं। सी ओ पी डी का मतलब होता है क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़, यानी कि जिसमें लंग्स के लंग्स ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, लंग्स में सूजन आ जाती है उसके अंदर, आ, उसका जो पैसेज है हवा का आने जाने का जिससे हम सांस लेते हैं वो संकरा हो जाता है, छोटा हो जाता है, म्यूकस ज़्यादा बनता है, आपको कफ ज़्यादा बनता है, तो उसमें ये जो है दिया जाता है। ये काफ़ी फॉर्म में आता है, तो आप मेरे हाथ में यहाँ पे रेस्प्यूल देख रहे हैं, ये टैबलेट फॉर्म में भी आती है दवाई, सिरप भी आता है, इनहेलर भी आता है इसका, और रोटा कैप भी आते हैं। तो ये आपको जो है अस्थमा है या सी ओ पी डी है, कफ हो रही है आपको, ठीक है, बच्चे को कफ है, विजिंग होती है, यानी खर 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 की आवाज़ आती है जब वो सांस लेता है बच्चा या बड़ा, तो उसमें काम आता है। शॉर्ट ब्रेथनेस हो जाती है आपको, यानी कि सांस खींच खींच के आता है, तो उसमें भी ये आपको काम आता है। ये बेसिकली मशीन में डाला जाता है, इलेक्ट्रिक मशीन आती है नेबुलाइज़र, उसके अंदर यहाँ से ये कैप खोल के ये वाली कैप खोली जाती है ऐसे करके, और ये जो है लिक्विड, इसके अंदर लिक्विड होता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं।
ये लिक्विड उसके अंदर डाला जाता है और हम जैसे सांस लेते हैं, ऑक्सीजन लगती है, कुछ इस तरीके से उसका मास्क होता है वो पहनकर ये हमको जब तक ये लिक्विड ख़त्म न हो जाए तब तक उसको लेना होता है। तकरीबन 10 से 15 मिनट लेंगे तो आपको सांस आने लगेगी और जो ये खांसी वगैरह हो रही है ये नहीं होती है। आ, कुछ फार्मेसी में ये दिया भी जाता है बच्चों को इमरजेंसी के रूप में, तो ये उसमें काम आता है। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की। तो देखिए, इसको लेने से वैसे तो कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन आ, फिर भी छोटा मोटा आपको देखने के लिए मिल जाता है किसी किसी में, जैसे नोज़िया हो जाता है या वोमिटिंग कर सकता है, सर में दर्द हो सकता है, डिजीनेस हो सकती है उसको, आ, नाक में थोड़ी सी फंसी फंसी सी रह सकती है, कंजेशन हो जाएगी वहाँ पर, हार्ट रेट इससे जो है थोड़ा सा तेज़ हो जाता है, ठीक है, और ये ब्लड शुगर भी बढ़ाती है। तो अगर आप शुगर के पेशेंट हैं तो अपने डॉक्टर को अपने जितनी भी बीमारी हैं उनके बारे में बताएं, जैसे अस्थमा है या आपको जो है थायराइड है, शुगर है, तो आप उसको जो है बता सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर किनको नहीं लेना है ये अपने आप से तो लेनी ही नहीं होती है। प्रेग्नेंट वुमन है या आप ब्रेस्ट ब्रेस्ट फीडिंग करती हैं, जो अल्कोहल लेते हैं तो वो लोग इसको नहीं लेंगे, ठीक है। डॉक्टर से पूछ के ही आपने लेना होता है और अल्कोहल इसके साथ में बिल्कुल भी ना लें। अल्कोहल तो किसी भी मेडिसिन के साथ में आप नहीं लेंगे। बात कर लेते हैं कुछ ग्रीन एडवाइस की। तो देखिए, इसको लेने के साथ साथ आपने दो तीन चीज़ें करनी होती हैं। एक तो आपने अपने डाइट अच्छी रखनी होती है। दूसरा, आपको जिस चीज़ से दिक्कत होती है, एलर्जी होती है, कुछ ऐसे फूड होते हैं या डस्ट है या कोई पोलन है, तो आपने उनकी पहचान करनी है और उनसे दूर रहना है, क्योंकि जैसे ही आप उनके कांटेक्ट में आओगे तो आपको ये जो है सिम्टम होने लग जाएंगे और आपका जो पैसेज है वो नैरो होता चला जाता है। तो आपने उस चीज़ को आइडेंटिफाई करना है अपने आसपास की चीज़ों से कि आपको किससे जो है आपकी जो सांस है वो उखड़ती है। जब आपको ये पता चल जाएगा तो आप उन चीज़ों से दूर रहोगे तो आपको फ़ायदा होगा। स्मोकिंग आपको नहीं करनी है, ठीक है। अल्कोहल मैंने बता ही दिया कि आपको नहीं लेना है। ब्रेथ की एक्सरसाइज कर सकते हैं आप, ठीक है। इसके लिए जो है आ, कुछ इंस्ट्रूमेंट भी आते हैं और वैसे भी आप योगा वगैरह करके अपनी ब्रेथ को अच्छा कर सकते हैं। शुगर हमेशा चेक करते रहें जब आप ये टैबलेट ले रहे हैं, अगर आप शुगर के पेशेंट हैं तो, क्योंकि इससे जो है आपका शुगर बढ़ सकता है और जो है हार्ट रेट भी बढ़ सकती है। अपने डॉक्टर को सारी चीज़ें बता दें कि आपको क्या-क्या और बीमारियां हैं, ठीक है। तो ये इसके बारे में डिटेल थी। अगर आप इसके बारे में कुछ और जानना चाहते हैं तो आप हमसे पूछ सकते हैं। एक्सपायरी जब भी लें तो इसकी एक्सपायरी देख कर ही लेनी है आपको, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अप्रैल 2025 इसकी एक्सपायरी है। तो चलता हूँ दोस्तों, दीजिए मुझे इजाज़त, जय हिंद।